दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube videos में thumbnail कैसे लगा सकते हो। दोस्तों यहां पर देखो मैं अपने चैनल को ओपन किया हूं तो मेरे सारे वीडियोस में thumbnail लगा होता है जो कि देखने में प्रीमियम लगता है, अट्रैक्टिव लगता है। तो ये thumbnail कैसे लगाया जाता है, तो आज मैं अपने मोबाइल स्क्रीन में लाइव आपको thumbnail लगाकर दिखाने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को दिक्कत यह भी होता है जब thumbnail लगाता है तो इस प्रकार यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं मिलता उसको। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप अपने YouTube videos में thumbnail कैसे लगा सकते हो और इस वीडियोस को देखने के बाद आपके वीडियोस में thumbnail लगेगा हंड्रेड परसेंट। तो कैसे लगाना thumbnail अगर आप जानना चाहते हो, चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो और यूट्यूब टिप्स का और वीडियो देखना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों देखिए, thumbnail लगाने के लिए आपको क्या करना है पता है? सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के यहां पर देखिए, आपको अपने मोबाइल में वाईटी स्टूडियो ऐप को डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। अब यहां पर देखो मैं वाईटी स्टूडियो ऐप को ओपन किया हूं और बहुत सारे लोगों को यहां पर thumbnail नहीं लग रहा होगा, तो कैसे लगेगा वो भी आपको दिखाऊंगा लाइव, ठीक है। आपका thumbnail लगेगा हंड्रेड परसेंट। अब यहां पर देखो, जैसे ओपन करते हैं वाईटी स्टूडियो ऐप तो आपको इस पर ऑप्शन मिलता है। अब यहां पर देखो मैं कंटेंट पर क्लिक करता हूं तो मैं अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किया हूं, तो इस वीडियो से मुझे thumbnail लगाना है। तो thumbnail लगेगा कैसे, यहां पर आपको वीडियोस पर क्लिक करना है। वीडियोस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहां पर आपको मिल रहा है पेंसिल का आइकन, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक करना है, लेकिन बहुत लोगों को यहां से नहीं लगता होगा, लगेगा, रुको वेट करो थोड़ा सा। यहां पर देखो मैं पेंसिल आइकन पर क्लिक करता हूं। अब क्लिक किया, यहां पर देखो दोबारा आपको पेंसिल आइकन पर यहां पर क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक करता हूं। अब देखिए यहां पर देखिए कस्टम thumbnail पर मैं क्लिक करता हूं, तो यहां पर मैंने क्लिक किया तो यहां पर देखो बहुत सारे लोगों को यही दिक्कत होता होगा, यानी कि ये प्रॉब्लम मिलता होगा बहुत सारे लोगों को, यानी कि thumbnail लगाने के यहां पे ऑप्शन ही नहीं मिलता है। तो कैसे मिलेगा? हंड्रेड परसेंट मिलेगा। यहां पर देखिए आपको यहां पर वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है, तो ये वेरीफाई कैसे होगा? पहले वेरीफाई करेंगे तब जाके आपका thumbnail लगेगा। तो आपको वेरीफाई कैसे करना है, यहां पर देखिए वेरीफाई करने के लिए आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है, ठीक है। अब क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको यहां पर सर्च करना है, यहां पर लिखना है यूट्यूब डॉट कॉम, ठीक है, और यूट्यूब डॉट कॉम लिखकर आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। अब सर्च करने के बाद आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस खुलेगा। यहां पर देखिए आपको क्या करना है, यहां पर आपको क्लिक करना है ये थ्री बिंदु पर ऊपर में, ठीक है। और इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपको क्लिक करना है यहाँ पर डेस्कटॉप साइट का ऑप्शन जो मिल रहा है, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब देखिए आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस खुलेगा। अब देखिए यहां पर आपको लोगो पर क्लिक करना है, छोटा सा कॉर्नर में दिखेगा, और यहां पर देखिए चार नंबर में यूट्यूब स्टूडियो दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद आपका यूट्यूब का बीटा स्टूडियो ओपन हो जाएगा। तो यहीं से पहले आपको वेरीफाई करना होगा, तब जाके आपका thumbnail लगेगा। यहां पर देखिए, अब देखिए आपको कॉर्नर में यहां पर आपको दिखेगा सेटिंग का आइकन, तो इस सेटिंग आइकन पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब इस पर इसे क्लिक करते हो, यहां पर देखिए आपको मिलेगा चैनल का ऑप्शन। यहां पर देखिए अब चैनल पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब देखिए यहां पर आपको मिलेगा, यहां पर देखिए आपको मिल रहा है फीचर एलिजिबिलिटी का ऑप्शन ऊपर में, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन आपको एनेबल दिखेगा, यहाँ पर देखिए दूसरा वाला ऑप्शन को आपको बस एनेबल करना है। इसको एनेबल करते हो आपका thumbnail लगेगा। कैसे, मैं आपको लाइव अभी लगा करके दिखाने वाला हूं, ठीक है। ऑप्शन नहीं मिल रहा था ना, मिलेगा अभी। यहां पर देखो मैं क्या करता हूं, इस पर क्लिक करता हूं। अब देखिए यहां पर पहले आपको अपना वेरीफाई फोन नंबर यानी कि मोबाइल नंबर से आपको वेरीफाई करना होगा, ठीक है। अब वेरीफाई करने के बाद आपको क्या क्या ऑप्शन मिलता है, पहले देखिए पंद्रह मिनट से ऊपर का वीडियो डाल पाएंगे अपने चैनल पर, कस्टम thumbnail लगा पाएंगे जो thumbnail लगाना चाहते हो, और उसके बाद देखो यहाँ पर लाइव स्ट्रीम अपने चैनल में कर पाएंगे। ये सारा ऑप्शन कब एनेबल होगा, जब आप यहाँ से वेरीफाई करेंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ प्रोसेस जो कि कैसे आपको वेरीफाई करना होगा, फिर लाइव आपको thumbnail लगा करके भी आपको दिखाने वाला हूं। तो यहाँ पर देखिए आपको वेरिफिकेशन करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको वेरीफाई फोन नंबर पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर देता हूं। अब देखिए आपके सामने इस प्रकार से रिडायरेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर देखिए अब यहां पर आपको मोबाइल नंबर से वेरिफिकेशन करना है। यहां पर देखिए आपको अपना कंट्री सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिल रहा है और यहां पर देखिए दो ऑप्शन आपको मिलता है। पहला देखते हैं यहाँ पर टेक्स्ट के थ्रू वेरिफिकेशन कर सकते हो, दूसरा कॉल के थ्रू, ठीक है। यहाँ पर कॉल का भी ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर मैं क्या किया हूँ, टेक्स्ट पर सेलेक्ट कर लिया हूँ। यहाँ पर अपना कंट्री इंडिया, यहाँ पर इस पर क्लिक करो और अपना इंडिया सेलेक्ट कर लेना यहाँ पर, ठीक है। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है जिससे वेरिफिकेशन करना चाहते हो। तो यहाँ पर चलिए मैं अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर कर लेता हूँ। तो मैंने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर कर लिया। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर गेट कोड पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं गेट कोड पर क्लिक कर देता हूँ। अब जैसे गेट कोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके सामने इस प्रकार इंटरफेस आ चुका है। आपके इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा छह अंक का, ठीक है। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे पहले डालना है। तो ओटीपी मैंने यहाँ पर फिल कर लिया। अब देखिए क्या करना है, आपको यहाँ पर सिंपली सबमिट पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसा सबमिट पर क्लिक करेंगे तो देखिए आपका मोबाइल नंबर से आपका यूट्यूब चैनल यहाँ पर वेरिफिकेशन हो चुका है, वेरीफाई यहाँ पर आपका सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुका है। और ये कंप्लीट होने के बाद आप अपने यूट्यूब चैनल में thumbnail वगैरह भी लगा सकते हो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बैक कर देना है इस प्रकार से। अब आपको दोबारा फिर से बैक करना है और आपको क्रोम में जाना है फिर से, और यहाँ पर देखिए तो वेरिफिकेशन हो जाने के बाद आपका यहाँ पर देखते हैं ये भी सेकंड स्टेप यहाँ पर एनेबल हो चुका है। अब अपने YouTube channel पर आप अपने वीडियोस में thumbnail लगा सकते हो। तो thumbnail कैसे लगेगा, यहाँ पर देखिए आपको दोबारा वाईटी स्टूडियो ऐप को ओपन करना है और अपने वीडियोस को यहाँ से ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मेरा वीडियो दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपको इस पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए कस्टम thumbnail पर क्लिक करते हैं तो देखो यहाँ पर आपको thumbnail लगाने का ऑप्शन मिल रहा है। इस प्रकार से कोई भी सिलेक्ट करो और यहाँ पर डन पर क्लिक कर दो और यहाँ पर दोबारा जब सेव करेंगे तो आपका thumbnail इस प्रकार से लग जाएगा और आपके वीडियोस में ये thumbnail दिखेगा। आप देखिए यहाँ पर मेरा वीडियोस में thumbnail लग चुका है। तो इस प्रोसेस से thumbnail लगाया जाता है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियोस को लाइक कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।